नमस्कार बहुत स्वागत आपका इस्पेशल रिपोर्ट में मैं हो रिनू नेतन्याहों को इरान से एक बहुत बड़ा जटका लगा है इरान में रहने वाले यहूदी अब इसराइल से लड़ने को तयार हैं दुनिया में बहुत कम लोग जानते होंगे कि इसराइल के बाद पश्चिमेशा में यहूदियों की सबसे बड़ी आबादी इरान में रहती है और यहां एक यहूदी सांसत भी है अब इरान की सी यहूदी सांसत ने इसराइल के प्रधान मंतरी नेतन्याहों को धंकी दी है और कहा है कि अगर इरान पर हमला करने की कोशिश की तो इसराइल इसराइल को मिचा देगा इरान का यहूदी लड़ा का 1 अक्टूबर 2024 को 2000 बलिस्टिक मिसाइलों से हमला करने वाला इरान क्या इसराइल पर फिर भैंकर हमले करने जा रहा है ऐसे दावे क्यों किया जा रहे हैं कि इरान के सवर्थन में यहूदियों का एक वर्ग इसराइल का वजूद मिटानी की तैयारी में जूट गया है क्या वाकई एरान के सुप्रेम लिडर अलिख खामनेई के पास यहूदी ब्रिगेड है जो इसराइल का वजूद मिटा सकती है यह दावे और कयास इसलिए लगाए जा रहे हैं क्योंकि एरान में एक यहूदी सांसत ने ऐसा बयान दिया है जिसने परधान मंत्री नेतनियाहू के साथ साथ रक्षा मंत्री योग गैलन्ट और इसराइल के टॉप कमांडो के होश उड़ा दिये है इरान के इस एहूदी सांसत का नाम हुमायू सामेह या नजफाबादी है जिसने प्रेस ट्रीवी पर बहुत बड़ा दावा कर दिया है खाम नई की यहूदी ब्रिगेड नेतनियाहू से लेगी बदला इरान में एक यहुदी सांसद हिमायू सामेह या नजभाबादी ने इसराइली प्रधानमंतरी वे नियामिन नेतनियाहू को धमकी देते हुए कहा है एक अक्टूबर को मिसाइल हमले के जबाब में अगर अश्रीया देश एरान पर इसराइल हमला करता है तो ये नेतनियाहू सरकार के मुर्खता साबित करने वाला ख़दम साबित होगा यहुदी सांसद हुमाईू ने नेतनियाहु सरकार को चेताउनी देते हुए प्रेस टीवी पर कहा है कि इसराइल को एक बार फिर से एरान नया हमला करके चौका सकता है हुमाईू नस्वाबादी ने यहां तक दावा किया है कि इसराइल के वज़े से पूरे पर्श्रिम एश्रिया में चौतर फा युद्ध शुरू हो सकता है कई लोगों के दिमाग में सवाल कौद रहा होगा कि इरान में यहुदी कहां से आगे हैं और यहुदियों के कट्टर दुश्मन माने जाने वाले इरान का साथ यहुदी क्यों देंगी हम आपको एक चौकाने वाला आकड़ा दिखाते हैं जो साबित करता है कि इरान में मौजूद यहुदी पूरी तरह से इरान के सुप्रेम लिटर अली खामनेई के वफादार हैं वो जितनी मुहबत अली खामनेई से करते हैं उससे कही जादा नफरत इरान के यहुदी ने तन्याहू और इसराइल से करते हैं जरा देखिए इस वक्त इरान में कितने यहुदी रह रहे हैं साल 2022 में जारे हुए आकडि के मताबिक अरान में इस वक्त 9200 से जादा यहुदी रहते हैं पश्व Coronavirus में इसराइल के बास सबसे जादा यहुदी इरान में ही रहते हैं 1948 तक इरान में एक लाक यहुदी रहा करते थे लेकिन बदले हालातों की वजह से अब इरान में 9200 यहुदी बचे हैं इरान में रहने वाले यहुदीों को इरान का वफादार माना जाता है इसलिए इरान के यहुदी सांसद हुमायू सामेह याह नजफाबादी दावा कर रहे ही कि इरान को इजराइल नहीं हरा पाएगा इरान का खुर्रम चैनेंज जी हाँ इरान की चौथी पेड़ी के खुर्रम शेहर मिसाइल के आने के बाद से ही इरान का कॉंट्विडन्स हाई है इरान की हाइपरसोनिक मिसाइल की ताकत भी बीजोड है जिसके आगे कभी कभी आयरेड डोम भी नाकाम हो जाता है खामनेई का खर्रम चैलेंज इरान को हराने वाला पैदा नहीं हुआ एक अक्टूबर को इसराइल पर मिसालों की बारिश करने वाले खामनेई भी अब आर पार की जंग करने को आमादा हो चुके हैं मिडलिस्ट के दावों के मताबिक इरान को लग रहा है कि अगर इसराइल पर जल्दी ही दोबारा अचेक नहीं किया तो इसराइल इरानी सेना के टॉप कमांडर और नेताओं को भी उसी तरह से टारगेट किलिक कर सकता है जैसे हमास और हिजबुला के धाकर नेताओं और कमां कर सकता है अब आप जरा ये जान लिजए खामनई मिसाइलों से ही इसराइल पर हमला करने पर क्यों उतारू है इरान का जरा ये वीडियो देखिए इस वीडियो के बारे में इरान का दावा है कि ये सुरंग बंकर जमीन से 500 मीटर की गहराई में एक पहाड़ी के नीचे मौ साफ देखा जा सकता है इस वीडियो में ये भी दिखाया गया है कि इरान की मिसाइलें जबरदस्त हमला करने जा रही हैं इरान की ये मिसाइलें हर तरफ से लाँच हो रही है सेंटर फॉर स्टेटिक एंड इंटरनेशनल स्टेडिज यानी CSIS में मिसाइल ठेट पोजेक्ट की 2021 की रिपोर्ट के मताविक इरान के पास हजारों बलिस्टिक और क्रूज मिसाइलें हैं जिनकी रेंज अलग अलग है इसी साल अप्रैल 2024 में इसराइल पर किये गए इरान के पहले हमले के बाद इरानी नियूज आउटलिट ISNA और दे इरान प्रिमियर के जरिये इरान की म आउ मिसाइलों को दिखाया गया था जो इसराइल को पूरी तरह से तबाह कर सकती हैं और इरान ने ऐसा करके भी दिखा दिया है हम आपको बता दियें कि अमेरिकी वाई उसेने के जरनल कैनेथ मेकेंजी ने 2023 में कॉवर्णिस को बताया था कि इरान के पास 3000 से ज़दा बलि मिसाइलें हैं जो इसराइल को आसानी से तबाह कर सकती हैं इरान की सबसे नई मिसाइलों में मीडियम रिंज की बलिस्टिक मिसाइल खुरम शहर ने इसराइल के होश उड़ा दिये हैं इरान के खुरम शहर के नाम पर बनी खुरम शहर मिसाइल के रिंज 2000 किलो मिटर है खु 23,756 km प्रति घंटे के बीच है जो इस्राइल पर बहुत भारी साबित हो सकती है वहीं उश्राइब 3 मिसाइल की रेंज 1300 km है जो 8640 km की रफतार से हमला करती है जबके उश्राइब 4 की रेंज 2000 km जो 233 गुना रफतार से हमला करती है इमाद की रेंज 1700 किलोमेटर है इसकी स्पीड का खुलासा नहीं किया गया है जबकि एरान के हाइपोसोनिक मिसाइल फता मिसाइल के अधिक्तम स्पीड 16000 किलोमेटर प्रती घंटे होती है ये मिसाइल हाइपोसोनिक गती से उडान भरती है फता मिसाइल साउंट की चाल से पांच गुना तेज रफ्तार से उडान भरती है इसके अलावा इरान की इमाद और घदर मिसाइल ने इसराइल पर पहले चरण का हमला करके इसराइल को चौका दिया था वही इरान के खाइबर शेकर ने इसराइल के तीन सेन्य अड़ो को एक अक्टूबर के दिन जबरदस्त नुकसान पहुचाया था वही इरान के हज कासिम मिसाइल भी इसराइल के ताबूत में आखरी किल ठोक सकती है हज कासिम की रेंज 1400 किलो मिटर है इरान के मिसाइल हमले के भीसर खत्रे को देखते हुए अमेरिका और इस्राइल ने युद धस्तर पर रणनीती तयार की है सूत्रों के मुताबिक अमेरिका और इस्राइल में एक सीक्रेट डील हुई है जिसके तहट इसरायल फ्रंट पर रहकर इरान के अंदर हमले करेगा और अमेरिका इरान के अंदर ग्रिह युद्ध की आग भड़काएगा अमेरिका और इसरायल ने मिलकर इरान के खिलाफ इस टू फ्रंट वार की तैयारी पूरी कर ली है 10 अक्टूबर को देर रात इसरायली सेक्यूरेटी कैबिनेट की बैचक हुई इस सेक्यूरेटी कैबिनेट की बैचक में इरान पर हमलों के मुद्दों पर वोटिंग हुई पूरी कैबिनेट ने इरान पर हमले का समर्थन किया है इस बैठक को एरान पर हमलों से पहले अंतिम बैठक कहा जा रहा है संकेत साफ है कि इसराइल के प्लैन में अब कोई बदलाव नहीं होने वाला है इसराइल के रक्षा मंत्री यौग गैलेंट ने सबसे विनाशक संकेत दिये हैं गैलेंट ने कहा है कि स्वर्ग के दौर खुल छुके हैं, सही समय आचुका है इस बैयान का मतलब माना जा रहा है कि इसराइल इरान के परमालों सेंतिरों पर हमले करना है इसराइल ने ऐलान कर दिया है कि प्राक्स Іरान के हाथ पैर है अब इन्हें काटने के बज़ाए इनका सिर्क चलने का वक्त आ चुका है इसराइल के लिए सबसे बड़ा खत्रा है इरान क्योंकि इरान की वज़े से ही इसराइल को साथ फरंट पर जंग लड़नी पड़ रही है इसराइल को लिबनान गाजा पर्टी इराक वेस्ट बेंक सिरिया यमन और इरान से जंग लड़नी पड़ रही है इन सब का शक्ति किंद्र तहरान है और अगर तहरान को खत्म कर दिया गया तो इसराइल के इन दुश्मनों की ताकत अपने आप खत्म हो जाएगी अब देखना होगा इरान इसराइल पर पहले बड़ा हमला करता है या फिर इसराइल इरान का वही हाल करेगा जो घाजा और लिबनान का इस वक्त हो रहा है इसराइल ने लेबनान के बारज़ा में बहुत बड़ा हमला किया इडियाफ की एस ट्रैक में कई बहु मंजराय मारते जमी दोस हो गई तो बहुत दक्षणी लेबनान के नाकौरा में भीषण लड़ाई चारी है दक्षणी लेबनान में तनात सायुक्त रास्ट की शांती सेना के हेड़क्वाडर पर भी हमला हुआ और यहां तनात एक जवान को भी गोली लगी वार जोन की तरह ही डरावना अपडेट इरान से आया है जहां इरान इसराईल ने एक नई तरह का हमदा शुरू कर दिया है एक अक्तूबर को इरान ने जहां टार्गेट सेट किये थे वही पर 200 मिसाइले गिरी, भटी और इसराईल धुआ धुआ हो गया लेकिन अब खामनेई के ओरडर पर मिसाइले जिस लोकेशन पर हमला करेंगी इसकी कोई गैरंटी नहीं है क्योंकि बटन दबने के बाद इनी मिसाइलों को इसराईल कंट्रोल में लेकर टार्गेट सेट कर सकता है ये तो बिलकुल ताज्जुब की बाद है लेकिन याद करिए कि कैसे बेरूत में हिजबुल्दा लड़ाकों के पेजर फटने लगे थे कैसे उनके वाके टॉकी बंबन गए थे इसराईल इरान को भी उसी तरह दहला सकता है इसकी रिहलसल हो गई है इसराईल हमास और हिजबुल्दा के बाद तीसरे नमबर पर तहरान का दहलाना तै है इसराईल से दुश्मनी कितनी भारी पड़ती है यह गाजा की इन तस्वीरों से समझी है यहाँ पर एर स्ट्राइक हुई है यह आप देख सकते हैं अभी लोग जो जखमी होए है उनको निकाला जा रहा है एक रिस्क्यू उपरेशन चलाया जा रहा है लगातार इसराईल की तरफ से हमले किये जाना है तो फिलाल यह जो आप इरिद गित देख रहे हैं यह रिलीफ इंड रिस्क्यू उपरेशन की टीमें हैं जो यहाँ पर अभी पहुची है अभी यह कैपना मुश्किल है कि अंदर क्या हुआ है लेकिन यहाँ से यह है ग्राउंड जीरो की रिपोर्ट शुकरवार रात से उठा जबालिया में बारूदी जलजला अब जाकर शान्त हुआ लेकिन इसकी चपेट में आकर 22 लोग बेमौत मारे गए नब्बे की जिंदगी दाउं पर लगी है इसराईल इसी तरह वेस्ट बैंक में हमास को बेहरहमी से फीट रहा है लेकिन राफ़ा में कासिम ब्रिगेट जोरदार पलटवार करने लगी है कासिम ब्रिगेट ने इसराईल के दो टैंक और बुल्डोजर के चीतलो उड़ा दिये है अलजनेना इलाके में यासीन 105 अंटी आर्मर विस्पोटक बोले का इस्तमाल करके इसराईली सेना के दो मरकावा टैंक और एक D9 बुल्डोजर को बर्बाद किया गया है अलगि हमास और हिजबुल्ला दोनों को तेहरान से आई अलर्ट ने सन कर दिया है एरान में 11 अक्तुबर को कुछ ऐसा हुआ जिससे एरान के मिसाईल लॉंच तो होगी लेकिन भटेगी वहाँ जहां नेतन याहु चाहेंगे इस बुल्ला के रॉकेट उड़ेंगे लेकिन भटेंगे वहाँ जहां इसराईल के आर्मी तै करेगी हमास और हूती के हत्यारों का यही हाल होने वाला है इसराइल के दुश्मन अब अपने ही हत्यारों से जलेंगे नेतर्याहू ने साइबर युद्ध शुरू कर दिया है इसराइल हाइटेक लडाई से सभी दुश्मनों का सफाया करने जा रहा है पहले घजा, फिर बेरूद, और अब तेहरान का नंबर इसराइल के टार्गेट सेट है, टाइमिंग फिक्स है, तबाही का लेवल भी लॉक है एक-एकर दुश्मनों का सफाया, शेहरों की बरबादी, दुश्मन ग्रुप की पूरी लीडर्शिप का खादमा नेतर याहू ने हमास और हिजबुला को जिस तरह कुचला है, उससे भी खौपनाक अंजाम इरान को भुगतना पड़ सकता है इसका ट्रेलर 11 अक्तूबर को इसराइल ने दिखा दिया है, शनिवार को इरान की वार लाइफ लाइफ लाइन हैक कर दी गई थी इसराइल ने ऐसा कुच किया, जिससे तहरान में कोहराम मच गया आधी रात को इसराइल वार रूम ने ये मैसिच सोशल मीडिया पर पोस्ट कर, तहरान को थ्रेट से अलर्ट भी कर दिया है इरान में साइबर अटैक हुआ इस अटैक के माइने क्या है क्या इरान में सब कुछ इसराइल कंट्रोल कर सकता है डीटेल डरावनी है इसराइल के दुश्मनों के लिए भैयान है जानेंगे नेतन याहू का मोस्ट पॉफुल वार ब्लैन दोसों मिसाइल हमलों के बाद का पूरा ब्लूप्रेंट मगर वार जोन का ये विद्वनसक द्रिश्च देखने चलिए हाइफा, गैलीली और लेबनान वाडर पर इसराइल की जमीन जल रही है देख सकते हैं तस्वीरों में की ये जो घर है वो पूरी तरह से उजड़ गया है और कुछ ऐसे मिसाइल और रॉकेट प्रोजेक्टाइल होते हैं जो बासिंदे जो यहां के हैं इसराइली उनके घरों तक पहुँच जाते हैं अब आप देखिए तस्वीर कि जो यहां पर मिसाइल गरी उसकी वज़े से यह जो सोलर सिस्टम है पानी गरम करनी के लिए बैसिकली यह सोलर सिस्टम है वो पूरी उसके कांच जो है तूट गए है बिखर गए हैं देखिए कांच की टुकड़े आपको दिखाई दे रहे हैं यह सोलर सिस्टम पूरी तरसे नस्ट हो गया है इसमुल्ला ने हाइपा को बेहसाब रॉकेट से छनली कर दिया है रॉकेट स्ट्राइक देर रात में शुरू हुई और भोर तक इसराईल को जुनसाती रही जब हाइपा में रॉकेट फट रहे थे तब बेरूत में भी बारूदी धमाके से धरती धर्रा रही थी बेरूत के आस्मान में काला धुआ बारा अक्तूबर की सुबा तफुकता रहा इसराइल ने अन्दादू थुद हमले के साथ लिबनान में हिजबुल्ला को 22 शेरों में डेथ वारेंट का इस्तिहार चापा है यह जो आप इरिद गरिद देख रहे हैं यह हर तरफ से तबाही है मैं दूसरे साइड से आपको दिखाने के कोश्च करूँगा यह आप देख सकते हैं यहां की गाडियां किस तरीके से बरबाद हुई है क्योंकि यहां पर लगातार इसराइल की तरफ से सिट्राइक्स की जा रही है और यहां पर इसराइल को लगा था के हिजबुल्ला के कमांडर इस एरिया में है और जहां पर भी उनको कोई इनफॉर्मिशन मिलती है वो उन्ही इलाकों को बरबाद कर देते हैं ये आप देख सकते हैं कि ये बिलकुल बड़े पैमाने पे यहां तबाही हुई है जहां पे भी आप नजर दोड़ाएंगे वहां पे तबाही दिख रही है तबाही के मनजर News 18 नेटवर्क पे आप देख सकते हैं इसराइल ने लिबनान के एताल शाफ, रामिया और हनीन जैसे बाईस इलाके इस बुल्ला लड़ाकों को खाली करने के आदेश दिये हैं आईडियेफ ने बाईस इलाके खाली कर अलवली सागर की तरफ भाग जाने का फरमान सुनाया है दक्षणी लिबनान में इसराइल ने तूफानी हमले शुरू कर दिये हैं इसराइल ने लिबनान के माईसरा केसरवेन पर भीशन हमले किये हैं दक्षणी लिबनान के बारजा में भी आईडियेफ ने जंगी जेट से बेहसाब बंबरसा हैं उदर बेरूत में भी इसराइल बारूत की मात्रा कम नहीं पढ़ने दे रहा है इस बीद बेरूत में मारे गए हिजबुला के टॉप कमांडर्स और इरान के कमांडर के शवो के शिनाख भी हो गई है इरान की इस्लामिक रेवलूशन गार्ड्स कॉप्स के टॉप कमांडर अबास निल फुरुशान की डेट बॉडी भी मिल गई है आयार जीसी कमांडर अबास की मौत नसर अल्ला पर हुए हमले में हुई थी कितनी तबाही हुई है यहां पर मैं यहां से दिखाने की कोशिश करूँगा आपको कि यहां पर रॉकेट गिरे हैं और रॉकेट की वज़ा से आप देख सकते हैं बिल्डिंग्स में यहाँ पर क्यात तबाही हुई है, सब कुछ बिक्रा पड़ा है और कई लोगों की मौत हुई है इस हमले में और लगातार इसराइल की तरफ से रोकेट्स दागे जा रहे हैं और हिजबुल्ला की तरफ से भी अटाक किये जा रहे हैं बेरूत में भीशन ममबारी हो रही है और इस बीच एक बार फिर से इरान ने लिबनान के समर्थन की बात की है इरान के संसत के अध्यक्ष मुहमद बागेर बेरूत में हैं और इस्राइली हवाई हमलों से बचे खंड़हरूं का दौरा कर रहे हैं बेरूत की बरबादी की तस्वीरे इरान के संसत के अध्यक्ष मुहमद बागेर गालिबफ ने भी महसूस की इरान दौरे पर पहुंचे गालिबफ ने बेरूत में उस जगा का दौरा किया जहां नसरल्ला मारा गया बारूदी खंडर के धेर को देख इरान के पूर्फ सेनने कमांडर गालिबफ का खून खौल गया गालिबफ ने नसरल्ला की मौत की जगा से ऐलान किया है कि सुप्रीम लीडर खामनेई ने इसराइल की तबाही तक हिजगल्ला का युद्ध में साथ देने का एलान किया है अपने बाशन के बाद गालिबफ ने लिबनान के कार्रवाहक पुर्धान मंतरी नजीब मिकाती से मुलाकात की है इस बैठक के बाद हिजगल्ला के मीडिया आफिसर हर्ज मुहम्मद अफीफ ने नितनियाहू को डारेक्ट थमकी दिये इस बुल्ला और इरान की धमकिया एक तरफ है और दूसरी तरफ है इसराइल का नेक्स्ट अक्शन इसराइल ने साइबर अटैक के थ्रिलर अक्शन से तेहरान की टेंशन बढ़ा दिये इसराइल का साइबर हमला शुरू हो चुका है जो की हर गुजरते दिन बड़ा और विस्पोटक होता जाएगा इरान के साइबर स्पेस के पूर्फ सचिप फिरोजबादी ने इरान इंटरनाशनल के हवाले से दावा किया है कि इरान पर बहुत बड़ा साइबर हमला हुआ है साइबर अटैक के दाएरे में इरान हकूमत का हर महकमा आया है यहां तक कि इरान के न्यूकलिर साइट को भी साइबर अटैक से निशाना बनाये गया है साइबर आटैक की जद में आरान के बंदर्गा, ट्रांसपोर्ट, हिंदन सप्लाई सिस्टम तक आये हैं साइबर आटैक का असर तहरान से लेकर आरान के सभी बड़े शहरों में दिखाई देने लगा है साइबर अटैक के बाद इरान के सभी सीक्रेट उडा लिये गए है मतलब ये कि इरान के हतियारों का रिमोट कंट्रूल अब तेलवीब में है जिसे जब चाहे इसराइल दबाएगा और इरान को दहलाएगा हाइटेक लडाई में इसराइल की साइबर आर्मी बेजोड मानी जाती है जो जब चाहेगी तेहरान को कबाल خانे में बदलने का दम रखती है तकनीक के दम से जीते जाते हैं इरान को भी ये पता है इसलिए साइबर अटैक के बाद इरान ने बड़े फैसले देने शुरू कर दिये है इरान के उड्यन मंत्राले ने मुबाइल के अलावा किसी भी इलेक्ट्रोनिक डिवाइस पर बैन लगा दिया है यानि प्लेन में पेजर और वाकी टॉकी जैसे इलेक्ट्रोनिक उपकरोनों पर पूरी तरह पाबंदी लगा दि गई है इसमुल्ला के पेजर और वाकी टॉकी को तेलवीब में बैट कर बम बना कर उड़ाने का नमूना इसराइल पहले ही दिखा चुपा है इसके बाद इरान के साइबर वर्ल्ड में सेंदमारी ने देतन याहू की पावर को डबल कर दिया है इरान के सभी हत्यारों को हैक कर इसराइल इरान से बदला लेना शुरू कर सकता है इसराइल के हाथ अगर इरान की मिसाइल सिस्टम की चाबी होगी तो अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं की युद्ध का नतीजा क्या होगा इसराइल से मिले जटके के बाद अमेरिका ने भी इरान पर करारा प्रहार किया है अमेरिका ने इरान पेट्रोलियम कारुबार से जुड़े 6 संस्ताओं पर प्रतिबंद लगाया है अमेरिका ने इरान के 6 जहाजों को ब्लॉक्ट प्रॉपटी के रूप में पहचान भी की है इरान की 10 वित्ते संस्ताओं पर अमेरिका ने बैन लगाया है इनके 17 जहास के कारोबार भी ठप कर दिये गए है इरान पर मैक्सिमम प्रेशर बना हुआ है इसराइल कभी भी एक अक्तूबर का बदला लेना शुरू कर सकता है अमेरिका इसी ताक में बैठा है कि इसराइल इरान को दहलाए और फिर सूपर पावर शिया आर्क पर अपना टोटल कंट्रोल जमा ले लेकिन इरान भी जुकने को तैयार नहीं इसराइल मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि इरान अपनी सेना लेबनान में उतार सकता है मुहम्मद बागेर गालिबफ की बेरूत विजिट को इसी वार प्लान का सिगनल बताया जा रहा है लेबनान में इरान के आने भर की देर है फिर आरपार का युद्ध शुरू होगा जिसमें सभी लिमिट क्रॉस होनी तैय है इसी के साथ स्पेशल रिपोर्ट में इतना ही नमस्कार